Hello dear students, welcome to my channel Patel Science Academy. Dear students, today's topic is loss of biodiversity. Loss of biodiversity, it leads to the overall imbalance in the ecosystem. Dear student, loss of biodiversity, biodiversity अगर loss हो रही है तो इससे इकोसिस्टम में बहुत बड़ा इम्बैलेंस आता है और biodiversity के loss होने के कुछ सीरियस प्रॉब्लम्स में लिस्ट में दो मेन बड़ी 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 प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम नंबर वन जो है वो है नेचुरल डिज़ास्टर, जिसमें नेचुरली जो भी डिज़ास्टर होता है जैसे forest fires, earthquake, volcanic eruption etcetera, इसके कारण biodiversity को loss होता है। प्लस सेकंड नंबर है man made, man made reason. Man made reason में destruction, hunting, settlement, over over exploitation and reclamation वगैरह, ये जो चीज़ें हैं, अर्बनाइजेशन, ये सब चीज़ें इसका कारण बनती हैं। ओके डियर स्टूडेंट, तो थ्री टाइप के एक्सटिंक्शन जो है ये सीरियस प्रॉब्लम को पहुंचता है biodiversity का loss. चीफ सीरियस क्या, chief serious aspects of bio, loss of biodiversity is the extinction of the species. सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है डियर स्टूडेंट biodiversity के loss होने का, कि स्पीशीज़ एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, दुनिया से स्पीशीज़ जो है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाते हैं। ये सबसे बड़ा नुकसान है डियर स्टूडेंट biodiversity के loss का। तीन टाइप के एक्सटिंक्शन होते हैं, जिसमें पहला टाइप आता है नेचुरल एक्सटिंक्शन, दूसरा आता है मास एक्सटिंक्शन और तीसरा है मेन, मैन मेड एक्सटिंक्शन। तो अलग-अलग कारण है सभी के, लेकिन इस चैप्टर में हम loss of biodiversity के मेन चार रीज़न देखेंगे। There are four major causes popularly known as the evil quartet. वो चार कौन से बड़े-बड़े रीज़न है जिसके कारण biodiversity हमारी loss हो गई है या loss हो रही है, बहुत सारे स्पीशीज़ को हमने खो दिया है। इसको वन बाय वन देखते हैं डियर स्टूडेंट। पहला लिस्ट में आता है habitat loss and the fragmentation, दूसरा आता है ओवर एक्सप्लॉयटेशन और तीसरा आता है एलियन स्पीशीज़ और चौथा है को एग्जिस्टेंस। डियर स्टूडेंट, दुनिया में ये चार रीज़न को जो है इविल क्वार्टेट माना गया है। इसका मीनिंग क्या है ये वन बाय वन हम देखेंगे। ओके डियर स्टूडेंट, और पूरी डिटेल के साथ इस लेक्चर में देखेंगे, photograph के साथ और बढ़िया से बढ़िया एग्जाम्पल के साथ, इंडिया और पूरे दुनिया के एग्जाम्पल के साथ इस चैप्टर, इस टॉपिक को हम समझेंगे। तो let's start the topic habitat loss. Habitat loss ये चार इविल क्वार्टेट में से पहला वाला एक रीज़न देखा गया है habitat loss. Habitat loss is a destruction of the ecosystem by unwanted human activities like the urbanization, intensive farming, deforestation, mining activities and so on. Dear student, human activity के कारण अगर इकोसिस्टम डिस्ट्रक्ट हो रहा है, अगर किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म का घर यानी उसका हैबिटेट जो है अगर वो, वो उजड़ रहा है, ख़राब हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, तो ये बहुत बड़ा वजह बनता है ह्यूमन एक्टिविटीज़ का, जिसके कारण किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का घर उजड़ जाता है, यानी उसके रहने की घर की जो, जिसको घर हम बोलते हैं रहने की जगह, वो उसका जो है एक्सटिंक्ट हो जाता है, डिस्ट्रक्ट हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। इसी को बोलते हैं हैबिटेट loss.
Okay, dear students, so it is a prime cause of destruction and reduction in the vast natural habitats and the local degradation by the pollution, pollution uh, create a crisis situation for the living being. So dear student, when the vegetation is cleared, जब अगर किसी एरिया में वेजिटेशन ही क्लियर हो जाएगा for the human activities that continuous habitats become fragmented and this is called a habitat fragmentation. Dear student, habitat fragmentation किसको बोलते हैं? एक बड़ा वाला इकोसिस्टम है, एक बड़ा हैबिटेट है, जैसे एक बहुत बड़ा ग्रास लैंड है, तो बीच में से ह्यूमन एक्टिविटी के कारण, डेवलपमेंट के कारण जो है उसमें से एक बहुत बड़ा रोड बन के चला गया है या एक बहुत बड़ी जो है डैम बना लिया गया है, जिसके कारण उस एरिया के दो हिस्से हो गए हैं, तो इसी को बोलते हैं हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन। तो degradation of the natural habitats are threatened species. तो डियर स्टूडेंट, चार कारण में से सबसे पहला कारण हमने देखा हैबिटेट loss, यानी प्लांट्स या एनिमल्स या किसी भी स्पीशीज़ का अगर घर ही उजड़ जाए तो जाहिर सी बात है ये उसके दुनिया से ख़-, ख़त्म होने का ये बहुत बड़ा कारण बनेगा। यानी जिसका घर, अ, या तो पूरी तरह से डिस्ट्रक्ट हो जाता है या फिर उसमें फ्रेगमेंटेशन हो जाता है या उसके टुकड़े टुकड़ों में वो बढ़ जाता है। इसको बोलते हैं पहला, चार में से पहला इविल। अब दूसरा देखते हैं, ये बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम और अनवांटेड प्रॉब्लम डियर स्टूडेंट इसको माना जाता है। अ, पहले की एग्जांपल में अगर हम देखें तो tropical rain forest are the best lost at, are being lost at, an alarming eight, alarming rate and a tropical rain forest cover has reduced from 14% to 6% over the years. तो ये उसकी बहुत, अ, हाँ, अलार्मिंग रेट से जो है, अ, अ, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है वो लॉस्ट होते जा रहा है दुनिया में। ओके डियर स्टूडेंट, दूसरा देखते हैं ओवर एक्सप्लॉयटेशन। इसकी एग्जांपल के साथ हम देखेंगे। It is the harvesting of the renewable source to the extent. बहुत बड़ी प्रॉब्लम डियर स्टूडेंट्स ये दुनिया में है, क्योंकि ओवर एक्सप्लॉयटेशन को अगर समझाना है तो, अ, हमें स्टार्ट यहीं से करना पड़ेगा कि दुनिया में जितने भी टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म में हैं उसमें सिर्फ ह्यूमन बीइंग ही ऐसा है जो एक्यूमुलेशन करता है किसी भी चीज़ का, यानी जो नेचुरल रिसोर्सेस है उससे उसको जो भी बेसिक नीड जो है रोटी कपड़ा और मकान जिसको बोलते हैं, वो रोज़ाना उसको डेली उसको जितना चाहिए उससे ज़्यादा वो जमा करके रखता है, एक्यूमुलेट करके रखता है। बाकी दुनिया के लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं करते, और करते भी है तो बहुत कम रेट में करते हैं ह्यूमन के कंपैरिजन में। तो, तो नेचुरल रिसोर्सेज का जो भी नेचुरल रिसोर्सेज है दुनिया में है, न-, नदी है, पहाड़ है, फॉरेस्ट है और दूसरी जो भी है, तो उनका हद से ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करना यानी ओवर एक्सप्लॉयटेशन उनका करना ये है। तो इसका ये बहुत बड़ा रीज़न बनता है biodiversity के loss का कि जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा का आप यूज़ कर रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, ये biodiversity का यानी नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो धीरे-धीरे ख़त्म होते जा रहे हैं और ये बड़ा कारण बन रहा है डियर स्टूडेंट काय का, biodiversity के loss का। ओके, उसके बाद आ, आ, कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर हम ओवर एक्सप्लॉयटेशन के देखेंगे। ओवर एक्सप्लॉयटेशन के एग्जाम्पल में सबसे पहले हम देखते हैं कि over exploitation which in turn causes threat of to the various organism. Over exploitation के कारण बहुत सारे ऑर्गेनिज्म जो है वो खतरे खतरे में आ जाते हैं, उनकी जान जो है चली जाती है, उनके नंबर ऑफ स्पीशीज़ कम हो जाते हैं और एट लास्ट वो ख़त्म हो जाते हैं। तो जो डोडो बर्ड्स और स्टीलर सी काउ और पैसेंजर पिजियन हैं, ये कुछ एग्जांपल है एक्सटिंक्शन की due to the over exploitation. इनके घर उजड़ गए हैं, जहाँ जहाँ नेचुरल रिसोर्सेज में ये हैबिटेट इनका था और जो भी चीज़ें इनको चाहिए थी वो सब ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण ख़त्म हो गई है। इसलिए इस तरह की ये तीन एग्जाम्पल जो है ये ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण जो जो दुनिया से एक्सटिंक्ट हो चुके हैं ये हम देख रहे हैं। तो ये क्या है डियर स्टूडेंट, ये है dodo bird. Dodo bird, D O D O, dodo bird. Dodo bird की ये आप फोटो देख रहे हैं, डोडो बर्ड ये दूसरे वाले ओरिजिनल में डोडो बर्ड मैं आपको बता रहा हूँ। ये अब आपको दुनिया में देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। क्यों एक्सटिंक्ट हो चुके हैं? क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज का जो है बहुत ज़्यादा ह्यूमन ने ह्यूमन एक्टिविटी के कारण यूज़ हुआ, जिसके कारण इनके इनकी जो है मौत हो गई है। ये ओवर एक्स, एक्स, एक्सप्लॉयटेशन का शिकार हुए हैं। तो डोडो बर्ड उसकी एक एग्जांपल है, ये देख सकते हैं आप एक और dodo bird. Okay dear student, तो ये डोडो बर्ड जो है दुनिया से ये ख़त्म हो गए हैं, इसका कारण जो है है। उसके बाद दूसरी एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, दूसरी एग्जाम्पल है स्टेलर सी काउ की। ये डोडो बर्ड अभी मैंने, अब देखते हैं हम Steller sea cow, stay S T E double double L A R, Steller sea cow, S E A C O W. तो ये स्टेलर सी काउ जो फिश थी ये भी ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण जो है ये एक्सटिंक्ट हो गई है। तो ये कुछ एग्जांपल आप ओवर एक्सप्लॉयटेशन के याद रखिए। जैसे डोडो बर्ड हमने देखा, अभी हम देख रहे हैं स्टीलर सी काउ। एक बार फिर से दिखाइए, दिखा दो आपको, ये है Steller sea cow. Steller sea cow अब दुनिया में डियर स्टूडेंट एक्सटिंक्ट हो चुकी है। और एक और एग्जांपल इसकी बताते हैं हम आपको, जो ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण जो है एक्सटिंक्ट हो गई है। तो ये है पिजियन, जो पैसेंजर पिजियन इसको बोलते हैं। पैसेंजर पिजियन जो है ये मैसेज पहुंचाने के काम ये करते थे, तो ये भी दुनिया से जो है एक्सटिंक्ट हो चुकी है because of the over exploitation. अब इसका ओरिजिनल देखते हैं, देखिए ये है ओरिजिनल पैसेंजर पिजियन, इसकी आई देख सकते हैं आप। तो ये एग्जांपल ओवर एक्सप्लॉयटेशन की तीन आप एग्जांपल याद रख सकते हैं कि जो नेचुरल रिसोर्सेस है उनका बियॉन्ड their need, हद से ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करने के कारण वो जो है दुनिया से नेचुरल रिसोर्सेज धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं, जिसके कारण जो वहाँ के रहने वाली जो स्पेशीज़ है उनको availability of the basic needs के लैक के कारण, lack of availability of the basic needs, वो दुनिया से एक्सप्लॉइट, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तीन एग्जाम्पल हमने देखा, dodo bird, Steller sea cow and passenger pigeon. Example of the extinction due to the over over exploitation. तो डियर स्टूडेंट, चार इविल में से दो इविल मैंने अभी तक आपको बता दिया हो, जिसमें से पहला हमने देखा था हैबिटेट loss एंड फ्रेगमेंटेशन का, दूसरा हमने देखा ओवर एक्सप्लॉयटेशन का। अभी तीसरा एग्जांपल देख लेते हैं। Okay, three third number example very interesting है। वो चार जो इविल थ्रेट है उस चार में से तीसरे नंबर का भी हम देखते हैं। तीसरे नंबर का डियर स्टूडेंट्स, वो उसकी डिटेल के लिए हमको यहाँ जाना पड़ेगा। एलियन स्पेशीज़, एलियन स्पेशीज़ एक बड़ा कारण हो गया है, लेकिन एलियन स्पेशीज़ को समझने के लिए आपको फ़ोटो भी मैं दिखाऊंगा, लेकिन पहले उसका कौन से कम समझते हैं कि एलियन स्पेशीज़ किसको बोलते हैं। Dear student, when a new species get introduced into an ecosystem accidentally और इंटेंशनली, जब किसी एरिया में, किसी इकोसिस्टम में कोई न्यू वाला स्पेशीज़ एंटर होता है, यानी कि कोई किसी एरिया में कोई दूसरी जगह से कोई न्यू स्पेशीज़, कोई न्यू एनिमल, कोई न्यू जो वैरायटी वाला स्पेशीज़ जो पहले से वहाँ नहीं था, वो नए न्यू की एंट्री होती है, तो वो जो स्पेशीज़ है उस एरिया में अगर आकर वो परमानेंटली अडेप्ट कर लेता है उस एरिया को और वहाँ पे अपनी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देता है, तो ऐसे स्पेशीज़ को एलियन स्पेशीज़ बोलते हैं, चाहे वो एक्सीडेंटली आया हो या इंटेंशनली आया हो। तो there are chances that it proves that harmful of harmful for the existence of the species. तो ये जो एलियन स्पेशीज़ है डियर स्टूडेंट, इसका इन्वेजन हुआ है, यानी इसकी एंट्री हुई है कहाँ पर, इकोसिस्टम में, नए वाले इकोसिस्टम में, जिसका एक बुरा असर क्या हुआ है, इसका बैड इम्पैक्ट ये हुआ है कि वहाँ के जो नेटिव स्पेशीज़ थे, यानी जो पूरा पहले से जो रह रहे थे वहाँ पे स्पेशीज़, वो उनके कारण उनके नंबर जो है डिक्लाइन हुए हैं, यानी उनको जो नए आए हुए नए आए हुए आए हुए जो एलियन स्पेशीज़ है, जिसको एलियन स्पेशीज़ हम अब वर्ड यूज़ कर रहे हैं, उनके आने के कारण जो पहले से वहाँ रह रहे थे नेटिव स्पेशीज़ वो जो है ख़त्म होते हैं। तो ये एक बड़ा कारण बताया जाता है एलियन स्पेशीज़ इन्वेजन का। तो dear students, it can lead to the extinction of the local species, यानी यहाँ के समटाइम क्या होता है, जो लोकल स्पेशीज़ होते हैं वो मर जाते हैं। तो इसकी भी बढ़िया सी एग्जांपल अभी आपको मैं बताता हूँ। थर्ड नंबर के चार में से थर्ड नंबर का बायो biodiversity के loss का कॉज हमने देखा, देख रहे हैं हम एलियन स्पेशीज इन्वेजन। तो डियर स्टूडेंट्स ये आपको एग्जांपल मैं बताता हूँ। यहाँ पर एग्जांपल है कैरोट ग्रास की। तो ये देख रहे हैं आप, ये है carrot grass. Okay dear students, तो ये कैरोट ग्रास है। ये कैरोट ग्रास आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये कैरोट ग्रास क्या है? The carrot grass जिसका नाम है पार्थेनियम, पार्थेनियम और इसके साथ और दो प्लांट है, एक का नाम है लैंटाना और एक का नाम है वाटर हाइसिंथ यानी अकॉर्निया। ये जो है अपने देश से नहीं है, ये बाहर के देश के स्पेशीज़ है, लेकिन ये इन, किस, किसी इंटेंशन से अपने देश में जो है किसी साइंटिस्ट ने या किसी और इकोलॉजिस्ट ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। तो आज ये हमारे पूरे एरिया में, इंडिया में जो है पाए जाते हैं और इनके कारण जो है यहाँ के जो नेटिव स्पीशीज़ थे उन वो जो है ख़त्म हुए हैं, उनका जो है एक्सटिंक्शन हुआ है। तो ये कैरोट ग्रास पहला प्लांट ये मैंने आपको बताया, अभी दूसरा प्लांट आपको बताता हूँ। दूसरा प्लांट यहाँ पर वाटर हाइसिंथ करके बताता बताता हूँ आपको, इसको एकॉर्निया भी बोलते हैं। ये सब कैरोट ग्रास है। अब ये दूसरा प्लांट हम देखते हैं, ये है डियर स्टूडेंट वाटर हाइसिंथ। तो ये वाटर हाइसिंथ का प्लांट है, इसको एकॉर्निया भी बोलते हैं, पानी में ये रहता है इसलिए वाटर हाइसिंथ इसका नाम है। ये देखिए वाटर हाइसिंथ। ओके, तो ये वाटर हाइसिंथ भी अपने इंडिया का स्पेशीज़ नहीं था, ये इंटेंशनली किसी फॉरेन कंट्री से यहाँ पर आया था। एक और प्लांट है जिसकी फ़ोटो आप अभी देख रहे हैं, ये है लैंटाना। तो ये तीनों एग्जाम्पल जो मैंने अभी बताया, कैरोट ग्रास और लैंटाना जो अभी आप देख रहे हैं और वाटर हाइसिंथ, ये जो है आ, हमारे देश में इंटेंशनली बाहर से आए थे। ओके, जहाँ तक प्रॉबेबली मेरा ख्याल है जो एक किंग गुजरे हैं टीपू सुल्तान, उन्होंने कुछ यहाँ पर प्लांट्स की, एकॉर्निया प्लांट्स की कुछ वैरायटी यहाँ पर फॉरेन से हमारे इंडिया में लेकर आए थे और उसका प्लांटेशन किया था, जिसके कारण उसके साथ कैरोट ग्रास और लैंटाना जैसे प्लांट्स भी यहाँ पर आ गए थे। तो इसके, इसका वजह ये बना कि ये अपने एरिया में डोमिनेंसी दिखाने लगे। ज़्यादातर आपको कैरोट ग्रास अब अपने एरिया में दिखेंगे। तो इससे इसका कारण ये हुआ कि इसके कारण जो अपने इंडिया की जो नेटिव स्पीशीज़ थे वो डिक्लाइन हो गए, उनके नंबर डिक्लाइन हो गए, इवन वो एक्सटिंक्ट हो गए। ओके, उसके बाद एक और एग्जांपल है introduction of the predator fish, जिसका नाम है Nile perch in the lake of Victoria. एक और एग्जांपल देख लेते हैं एलियन स्पीशीज़ की। तो अब ये फ़ोटो आपको दिख रही है, ये फ़िश जो है ये प्रेडेटर फ़िश है। इसका प्रेडेटर फ़िश का नाम है Nile perch, N I L E P E R C H. ये जो है डियर स्टूडेंट विक्टोरिया के लेक में ये जो है इसने एक आ, अपना एलियन स्पीशीज़ इन्वेजन वाला रिकॉर्ड बनाया है। क्या करा है इसने? It proved, इसकी वहाँ पे एंट्री जब हुई तो इसकी एंट्री के कारण ये हुआ कि इसने प्रेडेशन किया, शिकार किया। वहाँ के जो छोटे-छोटे मछलियाँ थे जिनका नाम था चिचलिट फिश, वो भी मैं अभी फ़ोटो बताता हूँ, उनकी 200 local species of cichlid fish had been deleted from that lake. जो विक्टोरिया की वो जो लेक थी, झील थी, वहाँ पर ये जो फ़िश आप दिख रही है आपको इनके हाथ में, ये नाइल पर्च यानी प्रेडेटर फ़िश है, जिसके पहले भी मैंने आपको पहले वाली फ़ोटो में भी बना, बताया हो। एक बार फिर से और देखते हैं। ये वो फ़िश है। इसने क्या किया, ये फ़िश ने वहाँ की जो छोटी-छोटी मछलियाँ थी जिसका नाम चिचलिट फ़िश है, उनके ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 200 लोकल स्पीशीज़ को ख़त्म कर दिया। ये जो दिख रही है ये वो फ़िश चिचलिट फ़िश जो वहाँ की विक्टोरिया की झील में थी, लेक में थी, और जिसको इसके पहले जो मैंने फ़ोटो बताया नाइल पर्च यानी प्रेडेटर फिश, इन इस ये जो अभी आप देख रहे हैं इसकी 200 स्पीशीज़ को उन्होंने वहाँ से शिकार कर लिया उनका और उसको खा लिया। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो इससे ये कि किसी न्यू स्पीशीज़ की एंट्री का होना, ये देखिए सब के सब क्या है, ये जितने भी आपको दिख रहे हैं ये चिचलिट फ़िश है, ये जितने भी है फ़िश ये है। और ये चिचलिट फ़िश को किसने खाया था? नाइल पर्च ने यानी प्रेडेटर फ़िश ने खाया था। कहाँ की बात है ये? ये बात है विक्टोरिया लेक की। ओके डियर स्टूडेंट, तो देखिए ये 200 स्पीशी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको चिचलिट फ़िश के यहाँ पर दिख रहे हैं। ये चिचलिट फ़िश के 200 स्पीशीज़ को आ, किसने खाया था? नाइल पर्च ने। तो ये एग्जाम्पल है कि कभी अगर बाहर से आता है और वहाँ के लोकल स्पीशीज़ को अगर वो डिस्ट्रॉय कर देता है तो ये थर्ड रीज़न माना गया है। वो चार रीज़न में से पहला वाला हमने देखा habitat loss and habitat loss and fragmentation, दूसरा आपने देखा ओवर एक्सप्लॉयटेशन, डोडो बर्ड वगैरह उसकी एग्जांपल मैंने बताया था आपको, पैसेंजर पिजियन, और तीसरा हमने देखा एलियन स्पेशीज़ इन्वेजन यानी किसी नए स्पेशीज़ का आकर वहाँ के नेटिव स्पेशीज़ को नुकसान पहुँचाना। उसके बाद डियर स्टूडेंट्स एक एग्जांपल हमारे इंडिया की ले लेते हैं इसी एलियन स्पेशीज़ को लेकर। तो इंडिया में dear student introduction of the African catfish जिसका नाम है Clarias gariepinus of the aquaculture purpose. एक डियर स्टूडेंट अफ्रीका से कैटफिश जो है, ये जो आपको फ़ोटो दिख रही है अफ्रीकन कैटफिश, ये आपको जो दिख रही है जूम करके दिखाता हूँ मैं थोड़ा, ये अफ्रीकन कैट हमारे इंडिया में जब इसका इन किसी एक्वाकल्चर के पर्पज़ से जब इसकी एंट्री हमारे देश में हुई तो it has become it prove that It was having the harmful effect to the endemic catfish variety. यानी ये हमारे ये कैटफिश जब अफ्रीका से हमारे देश में अपने कोई भी पर्पज़ के लिए साइंटिस्ट लोगों ने जब लेकर आया तो इसने क्या किया, हमारे एरिया के जो एंडेमिक फ़िश थे, यानी हमारे एरिया की जो कैट फ़िश थी, जैसे जिसकी फ़ोटो आप देख रहे हैं, ये छोटी-छोटी जो कैट फ़िश है, इस कैट फ़िश को ही इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, इनको ही इन्होंने ख़त्म कर दिया अपने एरिया से। ये एक फिर से कैट फ़िश आपको दिख रही है। तो हमारे इंडिया की एग्जांपल भी याद रखिए आप, कौन सी वाली एग्जांपल है कि अफ्रीका की कैटफिश यानी क्लैरियस गैरीपीनस जब हमारे इंडिया में एंट्री किया इसने, तो इसने हमारे छोटी-छोटी कैटफिश को, एंडेमिक कैटफिश को जो है ख़त्म कर दिया। One of the major reasons of such harmful effect of the alien species is a lack of local predator. तो सबसे बड़ा नुकसान क्या हुआ एलियन स्पीशीज़ इन्वेजन का, कि लोकल जो स्पीशीज़ थे उन वो उनमें कमी आने लगी, उनका loss होने लगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो ये एंडेमिक स्पीशीज़, कुछ और एंडेमिक स्पीशीज़ देख लेते हैं हम। Endemic species, the species that confine to a particular area is called endemic species. ऐसे स्पीशीज़ जो एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाए जाते हैं और वो उसी एरिया, वो एरिया उन्हीं के लिए जाना जाता है, तो उसको एंडेमिक स्पीशीज़ बोलते हैं। जैसे ये लायन टेल्ड मैकाक आप देख रहे हैं, इंपॉर्टेंट एंडेमिक स्पीशीज़ है इंडिया का। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो ये कुछ एग्जांपल्स यहाँ पर हमने देखे एंडेमिक स्पीशीज़ के और दूसरे स्पीशीज़ के। एक और एग्जांपल यहाँ पर देख रहे हैं आप, इंडियन जायंट स्क्वायरल, ये जो है अब ये सब जो है एक्सटिंक्ट होने की कगार पर है या हो चुके हैं। उसके बाद है किटी हॉग नोज्ड बैट, ये आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये सब इसी की एग्जांपल है एंडेमिक की। और सालिम अली फ्रूट्स बैट ये आपको दिख रही है। It is reported from the Western Ghat of Tamil Nadu, Kerala and Tam-, Tamil Nadu. It was originally misidentified as a short nose fruit but later identified by the Kitty Thonglongya Bangkok, Bangkok as a new species and was named after the Indian ornithologist Salim Ali in 1972. Uh, Western Ghat में इसको देखा गया था। इसका नाम पहले जो था फ्रूट बैट था, लेकिन बाद में फिर आइडेंटिफाई करके उसको, uh, जो है किटी थोंगलोंगिया बैंकॉक नाम रखा गया। ऑर्निथोलॉजिस्ट हमारे देश के सालिम अली ने इसको ये, अ, इसमें अपना बड़ा रोल प्ले किया था। उसके बाद नीलगिरी तार जो है ये सब एंडेमिक स्पीशीज़ हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। नीलगिरी लंगूर है, Nilgiri langur from, uh, found in the Nilgiri hills of the Western Ghat in the South India and its ranges is Kodagu in Karnataka, Kodayar hills in Tamil Nadu and the many other hill areas in the Kerala. तो ये आप देख सकते हैं। ओके डियर स्टूडेंट, फिर नीलगिरी मार्टन है। The species is reported from the Nilgiris part of the southern Kodagu and northern Kerala up to the Charmadi Ghat.
Brown palm civet, ये देख सकते हैं आप, brown palm civet. The brown palm civets the distribution extend from the southern tip to of, uh, Western Ghat in the Kalakkad Tiger Reserve, Tamil Nadu, Kanyakumari to the Castles Rock in Goa. They are nocturnal carnivores. ये सब एंडेमिक की एग्जांपल्स है। ओके डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद Madras shrew distributed in the Western Ghat, southern tree shrew. Okay dear students, तो ये हमने कुछ एग्जांपल्स देखे, तो चार में से तीन हमने अभी देख लिया है और उसके बाद एक जो लास्ट बचा हुआ था डियर स्टूडेंट्स वो, अ, लास्ट में आता है को एग्जिस्टेंस। पहला हमने क्या देखा था, हैबिटेट loss. दूसरा क्या देखा था हमने, अ, दूसरा हमने देखा था ओवर एक्सप्लॉयटेशन। तीसरा हमने क्या देखा, बहुत ही डेंजर एलियन स्पीशीज इन्वेजन। और चौथा जो है फोर्थ नंबर का, फोर्थ नंबर में जो है को एग्जिस्टेंस करके एक प्रॉब्लम जो है देखी गई है। ये चौथे नंबर की प्रॉब्लम है को एग्जिस्टेंस, को एक्सटिंक्शन। तो को एक्सटिंक्शन डियर स्टूडेंट किसको बोलते हैं, इसका मेन रीज़न क्या है वो हम देख लेते हैं। तो dear student, many a times organisms are associated with each other in obligatory way. आपने देखा होगा बहुत सारी एग्जांपल्स है जिसमें दो ऑर्गेनिज्म या दो से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म एक दूसरे पर डिपेंड रहकर अपनी लाइफ गुजारते हैं। इसको सिम्बियोटिक एसोसिएशन भी बोलते हैं प्लांट्स में। तो जो ऑर्गेनिज्म एक दूसरे पर डिपेंड है, जैसे लाइकन एक एग्जांपल है, फंगस और लाइकन, फंगस और एल्गी दोनों साथ में है। उसके बाद सिम्बियोटिक एसोसिएशन में जैसे प्लांट्स के रूट पे जो है बहुत सारे आपको, अ, अ, माइकोराइजी दिखेंगे, एक्टोमाइकोराइजी, एंडोमाइकोराइजी आपको दिखेगी। तो ये दो लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे एनाबीना, अ, जो है एल्गी, वो, अ, ये दोनों की भी एक एग्जांपल उसमें है। तो दो तीन एग्जांपल जो मैंने बताया वो ये इसका क्या है, ये ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो या तो एक दूसरे के साथ रहते हैं या एक दूसरे की बॉडी में एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। तो in such a cases extinction of one variety leads to the loss of the associate variety from the ecosystem. इसमें से अगर एक का भी loss हो गया, एक को, एक की अगर मौत हो गई या एक को कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो दूसरा अपने आप मर जाएगा, तो इसको को एक्सटिंक्शन बोलते हैं। तो ये भी एक बड़ा कारण माना गया है loss ऑफ biodiversity का। तो एक्सटिंक्शन एग्जाम्पल अगर देखें तो extinction of the host fish causes the extinction of the unique parasites. जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे पैरासाइट्स जो है अपने होस्ट की बॉडी में जाकर रहते हैं, तो अगर उनका होस्ट ही मर गया तो जाहिर सी बात है वो पैरासाइट भी मर जाएगा। Co evolve plant pollinator also will have such a threat. So dear students, जैसे कि हम देख रहे हैं, अ, ये, अ, loss ऑफ biodiversity के चार कॉजेस हमने देखा अभी। So we are aware of threat to diversity and loss of the species on the earth. When any species is totally eliminated from the earth, it is called extinct. कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जब पूरी तरह से इस दुनिया से ख़त्म हो गया है तो समझ लो उसको हम एक्सटिंक्ट कैटेगरी में डाल देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको मैं बताऊँ तो डायनासोर, डायनासोर अब दुनिया में नहीं है तो इसको हम एक्सटिंक्ट कैटेगरी में बोल सकते हैं।
Okay, when the number of the, uh, members of species start dwindling, it is said to be endangered. जब कोई स्पेशीज़ है उसके पूरे के पूरे नंबर ख़त्म नहीं हुए लेकिन बहुत ज़्यादा ख़त्म हो गए हैं और अभी भी ख़त्म होना चालू है, तो ऐसे, ऐसे कैटेगरी वालों को हम एंडेंजर्ड कैटेगरी में डालते हैं। तो एक्सटिंक्शन और एंडेंजर्ड में हमने फ़र्क देखा अभी। तो dear student, I C I U C N ने यानी international union for the conservation of the nature and natural resources ने एक रेड डाटा बुक बनाया है, रेड लिस्ट बनाया है, जिसको रेड लिस्ट अपन बोलते हैं। और उसमें, अ, इन्होंने सबका रिकॉर्ड रखा है कि भाई एक्सटिंक्शन एनिमल कौन या प्लांट कौन से है दुनिया में, एंडेंजर्ड स्पीशीज़ कौन से हैं और उनका करंट स्टेटस भी उन्होंने बताया है। तो वो भी हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो अभी हमने देखा कि चार जो बड़े-बड़े कॉसेज है वो कॉज कौन से कौन से हैं वो हमने देखा। ओके डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद इन लिविंग ऑर्गेनिज्म को बचाने के लिए जो अब एक्सटिंक्ट हो रहे हैं या एक्सटिंक्शन की, ए, लिस्ट में उनका नाम है, तो उनको बचाने के लिए बायोलॉजिकल hotspot बनाए जाते हैं, यानी उनकी रक्षा कैसे की जाए। Biological hotspot are the natural environment which have with the high diversity and endemic species. तो बायोलॉजिकल hotspot, hotspot जो है दुनिया में अभी तक 34 है, जिसमें से, अ, two biodiversity hotspots of India are Western Ghat and Eastern Himalaya. Eastern Himalaya और वेस्टर्न घाट में पूरे दुनिया में 34 है, उसमें से दो हमारे इंडिया में है hotspot. तो hotspot में क्या किया जाता है, नेचुरल इन्वायरमेंट दिया जाता है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, यानी उसका जो नेचुरल घर था वहीं पर उसको जो है उसकी देखभाल की जाती है और वहीं पर उसको बेसिक रिक्वायरमेंट्स प्रोवाइड किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट, थ्रेटन स्पीशीज़ काय को बोलते हैं? The species whose population number is decreasing and likely to decrease more in the future. ऐसे स्पीशीज़ जिनकी तादाद, जिनकी पॉपुलेशन जो है अभी थी, बहुत ज़्यादा कम हो गई है और अभी भी कम होना चालू ही है, तो ऐसे को थ्रेटन स्पीशीज़ हम बोलते हैं। उसके बाद आई you C N की डिटेल मैंने आपको बताया, international union for conservation of natural and natural resources, इन्होंने ये रेड डाटा वाली बुक बनाई है। The book maintains by the IUCN in the in which the threatened species are recorded as a red data book. उसमें ये पूरा इनका इन्वॉल्वमेंट है। उसके बाद मैप करके एक टर्म है, मेन एंड बायोडिस-, biodiversity प्रोग्राम चलाए जाते हैं डिफरेंट टाइप्स के, और W W F the world wild life fund for nature, इनके लिए ये नेचर के लिए ये फंड प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद इंडिया में जो है Indian board of wild life जो है ये इसमें बड़ा रोल प्ले करता है, और इंटरनेशनल बायोलॉजिकल प्रोग्राम, अ, जो है ये चलाए जा रहे हैं, ये सब, अ, biodiversity को loss होने से बचाने के लिए। और, अ, नेशनल लेवल, अ, इस पर U N D P, United Nation Developmental Programme जैसे प्रोग्राम भी चलाए जाते हैं इसी पर्पस, अ, के कंसर्न में। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो आगे त-, बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ category, major categories of the threatened species. ऐसे स्पीशीज़ जिनकी पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से कम हुई है और अभी भी कम होना चालू है, उसमें सब कैटेगरी देख लेते हैं कौन सी कौन सी। अभी मैंने आपको बताया है कि एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ किसको बोलते हैं, the species that completely disappear from the earth, जो पूरी तरह से दुनिया से डिसअपियर हो चुके हैं, एक्सटिंक्शन उनको बोलते हैं, जैसे एक्सटिंक्ट, अ, स्पीशीज़ उनको बोलते हैं जैसे डायनासोर।
Endangered species, the species whose number, whose population is drastically reduce, बहुत बुरी तरह से उनकी पॉपुलेशन कम हुई है, and are danger in of extinction, और उनको भी वो, उन पर भी ये खतरा मंडरा रहा है कि वो भी दुनिया से एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। तो ऐसे एनिमल को, प्लांट्स को एंडेंजर्ड स्पीशीज़ बोलते हैं, यानी वो बुरी तरह से उनकी पॉपुलेशन कम हुई है और आगे भी, भी कम होना चालू है, और अगर ध्यान ना दिया जाए तो पूरी तरह से एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, तो इनको एंडेंजर्ड स्पीशीज़ बोलते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल जो है एशियाटिक लायंस की इसकी, अ, इसमें, अ, एग्जाम्पल है, आप याद रख सकते हैं उसको। और उसके बाद वन हॉर्न्ड राइनोज जो है, एक हॉर्न वाले जो राइनोस होते हैं ये भी इसमें लिस्ट में आते हैं। फिर लायन टेल्ड, अ, मैकाक और नीलगिरी ताहर जिसकी फ़ोटो मैंने आपको पहले बताया वो ये भी उसकी लिस्ट में आते हैं। तो ये एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है। और कुछ कैटेगरी देख लेते हैं। Vulnerable species, vulnerable species the species that likely enters the endangered category are called a vulnerable species. ऐसी कैटेगरी जो डियर स्टूडेंट्स एंटर हो चुकी हो, होने जा रही है या हो चुकी है एंडेंजर्ड कैटेगरी में, उसको वल्नरेबल स्पीशीज़ बोलते हैं। जैसे for example wild goat, wild yak और बा-, बारहसिंगा, वाइल्ड एस वगैरह ये इस लिस्ट में आते हैं। उसके बाद रेयर स्पीशीज़ किसको बोलते हैं वो देख लेते हैं। The species with a small population which are neither endangered nor vulnerable, जो ना तो वो एंडेंजर्ड है ना ही वल्नरेबल, अ, है, तो ऐसे को रेयर स्पीशीज़ बोलते हैं हम। ओके, यहाँ पर आप वाइल्ड याक की एग्जांपल देख रहे हैं, फ़ोटो देख रहे हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो ये स्पीशीज़ के नाम आप याद रखिए। उसके बाद जो है कुछ और देख लेते हैं, अप्रोचेस ऑफ biodiversity conservation. अब biodiversity को क्या बचाने के लिए, कंजर्व करने के लिए कौन से कौन से अप्रोच किए जा रहे हैं। Conservation of the biodiversity done by the two method, दो तरीके से की जा सकती है, बचाया जा सकता है biodiversity को, एक इन सिटू तरीके से और दूसरा ex situ तरीके से। इन सिटू और ex situ क्या है वो उसकी डिटेल हम देख लेते हैं। इन सिटू तरीका, it is the conversion, it it is the conservation of wild life within their natural habitat. ये देखिए इन सिटू का मीनिंग क्या है डियर स्टूडेंट, क्लियर आपको ये समझा के देता हूँ मैं। इन सिटू का मीनिंग ये है कि कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसका जो नेचुरल एरिया है वहाँ पर ही उस वो जो है एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की लिस्ट में आ गया है, यानी कि वहीं पर ही उसको बेसिक रिक्वायरमेंट उसकी कंप्लीट नहीं हो रही है, यानी वो उसको खतरा है उसके, उसके ही घर में, नेचुरल एरिया में, तो उसको वहीं पर रख के वहीं पर उसकी देखभाल करना और, अ, उसको, अ, सब बेसिक नीड प्रोवाइड करना, इस तरीके को बोलते हैं in situ, in situ conservation. The it is the conserve, conservation of the wild life within their natural habitat. उसका जो नेचुरल घर था वहीं पर ही उसको देखभाल करना, उसको वहाँ से निकालना नहीं। तो एग्जाम्पल जैसे नेशनल पार्क बनाए जाते हैं, सेंचुरीज बनाई जाती है, बायोस्फीयर रिजर्व बनाए जाते हैं, ये नेचुरल प्लेसेस है, वहीं पर ही इनकी देखभाल की जाती है ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म की। तो इसको इस तरीके को बोलते हैं इन situ conservation. अब दूसरा का तरीका कौन सा है? दूसरा तरीका है ex situ conservation. अगर इन सिटू समझ में आया तो ex situ आपके 101% समझ में आएगा। Ex situ the it is the conservation of the wild life outside the natural habitat, यानी उनका जो नेचुरल हैबिटेट है, उनका जो एक्चुअल घर है नेचुरल, वहाँ से उनको निकालना और एक दूसरी ऐसी जगह पे शिफ्ट करना जो उनका नेचुरल घर नहीं था, लेकिन उस जगह पे जहाँ इनको शिफ्ट किया गया है वहाँ पर इनकी पूरी देखभाल की जाती है, इनका ध्यान रखा जाता है, इनकी पॉपुलेशन को कम नहीं होने दिया जाता है बल्कि बढ़ाया जाता है। तो ऐसी जगह को ये दूसरा तरीका है इनको बचाने का, तो इसको बोलते हैं ex situ conservation, जिसमें जूलॉजिकल पार्क आते हैं, बॉटनिकल गार्डन आते हैं और सीड बैंक वगैरह में सीड की पूरी इंफॉर्मेशन होती है। ओके डियर स्टूडेंट, तो ये दो तरीके हैं जिसके ज़रिए जो है biodiversity को कंजर्व किया जा सकता है। Ethical beliefs play important role in the conservation of the biodiversity. अब जैसे डियर स्टूडेंट, बहुत सारे देश ऐसे हैं जहाँ पर जो धार्मिक जो इमोशंस है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं इनको बचाने में। तो जैसे कि उसको जहन में रखते हुए सेक्रेड स्पेशीज़ और सेक्रेड ग्रुप बनाए गए हैं, उनकी एक लिस्ट बनाई गई है। The traditional conserve species of the plants and animals on the religious beliefs are called sacred species. ऐसे स्पेशीज़ जिनको धार्मिक इम्पोर्टेंस दे दी गई है, तो वो क्योंकि वो धर्म से जुड़ गए हैं और उनके धर्म में उनकी बहुत अहमियत रहे, तो इसलिए वो उनको जो है लोग उनकी जो है रिस्पेक्ट करते हैं और उनकी देखभाल करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे इंडिया में जो है नॉन मुस्लिम जो कैटेगरी है लोगों की, वो काव को जो है पूजते हैं, उसकी पूजा करते हैं, स्नेक की पूजा करते हैं, बहुत सारे एरिया में मंकीज़ की, एलिफेंट की पूजा करते हैं, तुलसी के प्लांट की, नीम के प्लांट की पूजा करते हैं, बनियान ट्री की पूजा करते हैं। तो इनको वो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते वो लोग, तो इसलिए ये इनको बचाने का एक बहुत अच्छा तरीका है, यानी उनको सैक्रेड स्पेशीज़ की लिस्ट में डाल देने का कि भाई ये धर्म से जुड़े हुए ऑर्गेनिज्म है, तो इसलिए इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो जब इसको सैक्रेड स्पेशीज़ में डाल देंगे तो जो वो, वो कम से कम वो समाज के जो लोग हैं वो तो बिल्कुल उसको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तो इसलिए सैक्रेड स्पेशीज़ बनाना ये एक बहुत बड़ा फ़ायदेमंद रोल प्ले कर किया है biodiversity को कंजर्व करने में। उसके बाद sacred species, sacred group, sacred group इसको बोलते हैं traditionally conserved patches of the forest that dedicated to the local deity deity are called the sacred groups. ऐसे एरिया जो नेचुरल है लेकिन उस एरिया को घोषित कर दिया गया है धर्म की बुनियाद पर कि भाई ये एरिया में ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म या ये जो प्लांट्स या एनिमल्स यहाँ पर पाए जाते हैं, ख़ासकर प्लांट्स के साथ ऐसा देखा गया है इंडिया में, तो तो उन उन एरिया को धार्मिक इम्पोर्टेंस दे दी गई है और वहाँ पे जैसे मंदिर बना दिए गए हैं या कोई भी धर्म जो धार्मिक स्थल होते हैं वो बना दिए गए हैं उस एरिया में। जैसे कोई जंगल है वहाँ पर एक मंदिर बना दिया गया, तो जाहिर सी बात है वो मंदिर की वजह से उस जंगल की जो है ज़्यादा देखभाल की जाएगी और वहाँ पे जो लोग आएंगे वो उसको रिस्पेक्ट की निगाह से देखेंगे। तो ऐसी जगह को सेक्रेड ग्रूव बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल देवारा कड़ू और नगराबाना और भूतास्थाना और देवबा, देवाबाना वगैरह, ये जो ये जो एरिया है ये सब सेक्रेड ग्रोव में जाने जाते हैं इंडिया में। ओके डियर स्टूडेंट, तो ये भी एक तरीका है biodiversity को कंजर्व करने का। उसके बाद sacred landscape. Sacred landscape it is the traditionally conserved land area with its natural features. In, in this areas human activity and hunting is banned. कुछ एरिया को, कुछ लैंडस्केप, कुछ ज़मीन को कुछ ऐसा जो है ट्रेडिशनल के हिसाब से, यानी धर्म के हिसाब से जो है ऐसी मान्यता दे दी गई है कि भाई ये सेक्रेड एरिया है, तो वहाँ पर बिल्कुल हंटिंग और ह्यूमन एक्टिविटी पे बैन होता है कि वो वहाँ पर नहीं किया जा सकते। जैसे कुछ फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड है, रिवर्स है, पॉन्ड्स है, कि भाई ये धर्म से जुड़े हैं, जैसे गंगा नदी है, तो वहाँ पर जो है आ, कुछ ह्यूमन एक्टिविटी नहीं की जा सकती। तो कोडाचिरी हिल्स एट खुला कोलार एंड बिलीगिरी, रंगन, रंगनाथना हिल्स जो है ये भी इसकी एग्जांपल में आते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो ये कुछ टॉपिक है जो हमने यहाँ पर देखे और conservation के तरीके हमने देखे। Okay dear student, biodiversity depletion करके एक टॉपिक है, the reduction और the loss of the plants and animals of the biodiversity. अगर biodiversity के प्लांट्स और एनिमल्स का loss हो रहा है, उसमें कमी आ रही है, तो उसको biodiversity डिप्लीशन बोलते हैं and it is cause due to the natural disaster and the human activity. तो हमने ये देख ही लिया है। डियर स्टूडेंट्स, ये लेक्चर देखने के लिए thank you very much. Great Indian bustard जो है वो uh, एक example है एक क्रिटिकली एंडेंजर्ड बर्ड की। इसकी ख़ास बात यह है कि it is consider as a flagship species of the grassland. इसको बहुत बड़ा बर्ड माना जाता था Indian great, great Indian bustard को। तो we loss last great Indian bustard from Maharashtra in nine in 2018। 2018 में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो महाराष्ट्र में देखा गया था, उसके बाद देखा नहीं गया, तो इसको भी एंडेंजर्ड माना गया। अब वो कहाँ देखा जाता है? Now this bird is found in Rajasthan and Gujarat. तो इंडिया की ये जो लाइव एग्जांपल है ये 2018 में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है महाराष्ट्र में देखा गया था लास्ट टाइम, और अब वो महाराष्ट्र से ख़त्म हो गए हैं। तो उन्होंने कहीं ना कहीं जो है वो एलियन स्पेशीज़ इन्वेजन वाला प्रोसेस अपनाया होगा। महाराष्ट्र से वो जा निकल कर राजस्थान गुजरात में चले गए। And it is the example of the local extinction due to the habitat loss of and hunting. Okay dear students, तो thank you for watching this video.